Hello and welcome back students. इस video में हम लोग पढ़ेंगे CG Board class 10th English के यूनिट फर्स्ट इंस्पिरेशन का reading C a great moment for all those children के क्वेश्चन आंसर्स। इससे पहले की video में हम लोग इस लेसन का एक्सप्लेनेशन जो है वो देख चुके हैं। अगर आपने वो video नहीं देखा है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अगर आप स्टोरी समझ जाओगे तो आंसर्स आप खुद ही फ्रेम कर सकते हो, इसलिए आप उस video को ज़रूर देखिएगा। अब क्वेश्चन आंसर स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन पूछा है, why did Adam Smith call Kailash Satyarthi? तो एडम स्मिथ क्यों कॉल किए थे कैलाश सत्यार्थी को? उनका इंटरव्यू लेने के लिए, क्योंकि उन्होंने नोबेल पीस प्राइज़ जो है वो विन किया था for the year 2014। So Adam Smith called Kailash Satyarthi to take an interview as he won the Nobel Peace Prize 2014. Next, why was Kailash Satyarthi awarded the Nobel Prize for Peace? Kailash Satyarthi को ये प्राइज़ क्यों मिला था? जस्ट बिकॉज उन्होंने अपना पूरा लाइफ जो है वो डिवोट किया था for the upliftment of millions of students in the world who were deprived of childhood, health, education and fundamental right of freedom. तो वही आंसर में आप लिखोगे, Kailash Satyarthi was awarded the Nobel Peace Prize because he had devoted his life for the upliftment of millions of children in the world who are deprived of childhood, health, education and fundamental right to freedom. Question number 3, what did Kailash Satyarthi say on being congratulated by Adam Smith? यानी कि जब एडम स्मिथ उनको कॉन्ग्रेचुलेट किए तो उनका क्या रिस्पॉन्स था यहाँ पे? तो जब एडम स्मिथ कैलाश सत्यार्थी को कॉन्ग्रेचुलेट किए थे ना, तो वो यहाँ पे एडअप किए थे कि ये पूरे के पूरे इंडियन सिटीजन्स के लिए एक बहुत ही ग्रेट ऑनर की बात है। सो यहाँ पे आप आंसर लिखेंगे, on being congratulated by Adam Smith, Kailash Satyarthi was thankful and said that it is a great honour for every Indian citizen. Now what is the end child slavery week? अब ये वीक क्या था? तो ये एक एनुअल इवेंट था जो कि ऑर्गेनाइज़ किया जाता है नाइनटीन्थ नवंबर से ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर तक हर ईयर, ताकि जो चाइल्ड स्लेवरी है उसके अगेंस्ट वो लोग एक मैसेज दे सकें पूरे वर्ल्ड को। So it is an annual event organised from nineteen October to twenty fifth November, sorry nineteen November to twenty fifth November every year against child slavery. It is called end child slavery week. Now what does Satyarthi mean by planet in the text? अब इस टेक्स्ट में जो प्लैनेट वर्ड आया था उससे कैलाश सत्यार्थी किस चीज़ को पॉइंट आउट करना चाह रहे थे? So by the term planet, Satyarthi means the living children on this earth. Next है question number 6, as children how can you help in movement started by Kailash Satyarthi? मतलब एक चिल्ड्रन होने के नाते, एक चिल्ड्रन के पोजीशन से आप कैलाश सत्यार्थी का इस मूवमेंट में किस टाइप से सपोर्ट कर सकते हैं या हेल्प कर सकते हैं? तो as a children the best way to help Kailash Satyarthi in this moment is that we can take the responsibility not to become slaves of anyone. सबसे फर्स्ट थिंग क्या कर सकते हैं चिल्ड्रन कि वो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी लें कि हम कभी किसी के स्लेव नहीं बनेंगे। एंड उसके अलावा वो अपने पेरेंट्स को अवेयर कर सकते हैं, अपनी सोसाइटी को अवेयर कर सकते हैं टू स्टॉप चाइल्ड स्लेवरी। तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो आंसर है ना वो आप अपने पॉइंट ऑफ व्यू से भी दे सकते हैं, जो आपका थिंकिंग है, क्योंकि एज ए चिल्ड्रन हो सकता है आपके माइंड में और भी दूसरे आइडियाज़ डेवलप हों, तो आपको जो भी आइडियाज़ डेवलप होते हैं उसको आप इस क्वेश्चन में अपने आंसर के साथ में फ्रेम कर सकते हैं या फिर अलग से भी आप अपना आंसर यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। नेक्स्ट है seventh question, which are the two ways in which people can help to abolish child slavery according to Satyarthi. Satyarthi के अकॉर्डिंग जो लोग हैं वो कैसे हेल्प कर सकते हैं टू एबॉलिश चाइल्ड स्लेवरी। तो यहाँ पे two ways which people can help to abolish child slavery according to Satyarthi are, first point, everyone must acknowledge and feel that child slavery still exists in the world and is evil, we have to abolish it. सबसे फर्स्ट क्या क-, होगा कि आपको उस चीज़ को एक्सेप्ट करना है कि हाँ ऐसा कोई चीज़ मतलब चाइल्ड स्लेवरी आज भी एग्जिस्ट करता है वर्ल्ड में और वो एक ईवल है, उसको एबॉलिश करना रिक्वायर्ड है। नेक्स्ट है need of higher amount of political views and corporate engagement. ये लेसन के एक्सप्लेनेशन में हम लोग बहुत अच्छे से देखे थे। नेक्स्ट है eighth question, child labour still exist in the world, do you agree with the statement, give reasons. तो क्या आप इस स्टेटमेंट से एग्री करते हो और अगर करते हो तो रीज़न देने के लिए। तो yes, I agree with this statement that child labour still exist in the world. Reason क्या है इसका? We can see children working in private institutions, hotels, small shops, factories etcetera, and these all things prove that child slavery exist in the world. Students, I hope आपको ये जो लेसन है वो कम्प्लीटली समझ में आया, ये जो video है वो पूरा कम्प्लीटली आपको समझ में आया, इसके क्वेश्चन आंसर्स पसंद आए। So thanks for watching and please do subscribe if you are new to our channel, and if you want to stay connected with us then join the Telegram link given in description.